नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे कंप्यूटर के टॉप 500 एमसीक्यू सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर 14 के बारे में। तेरह पहले अपलोड हो चुके हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करके दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि दो सौ पिचहत्तर तक के क्वेश्चन देख लिए थे, आज बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दो सौ छिहत्तर से। तो क्वेश्चन नंबर दो सौ छिहत्तर है, निम्नलिखित में से क्या उपयोगकर्ता और ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच परस्पर क्रिया की शैली को नियंत्रित करता है? ऑप्शन दे रखा है user interface, language translator, platform या स्क्रीन सेवर। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? फटाफट से आंसर बताना सभी दोस्तों को, फटाफट से राइट आंसर बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ क्या होगा। इनमें से उपयोगकर्ता और ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच परस्पर क्रिया की शैली को कौन नियंत्रित करता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा यूजर इंटरफेस। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लिनक्स किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? लिनक्स होता है वह किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? ऑप्शन दे रखा है सर्वेयर, व्यावसायिक, प्रोप्राइटरी, ओपन सोर्स। तो लिनक्स होता है वह किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओपन सोर्स। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D. Next question, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डिजिटल कंप्यूटर डाटा और प्रोग्राम को एनकोड करने के लिए एक किसका उपयोग किया जाता है? किसका उपयोग करता है? ऑप्शन दे रखा है सेमीकंडक्टर, ऑप्शन बी दे रखा है डेसिमल, ऑप्शन सी दे रखा है बाइनरी, डी दे रखा है रैम। तो किसका उपयोग करता है एनकोड करने के लिए, किसका उपयोग करता है डाटा और प्रोग्राम को? चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाइनरी। किसका उपयोग करता है? बाइनरी का। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कंप्यूटर सिस्टम से संचार करने के लिए विशेष रूप से इनपुट या आउटपुट डिवाइस की अनुमति बनाया गया अनुमति बनाया गया विशेष कार्यक्रम क्या कहलाता है? Computer device driver, operating system या इंटरप्रेटर। तो क्या कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या होगा? डिवाइस ड्राइवर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी अभी भी विकास के चरण के तहत है? इनमें से कंप्यूटर की कौन सी पीढ़ी है जो अभी भी विकास के चरण के तहत है? तीसरी पीढ़ी, चौथी पीढ़ी, पांचवी पीढ़ी या सातवीं पीढ़ी? तो कौन सी पीढ़ी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। फटाफट से बता दीजिए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पांचवी पीढ़ी। करेक्ट आंसर कौन सा होगा? Option C. Next question है, मेमोरी और स्टोरेज के बीच क्या अंतर है? मेमोरी और स्टोरेज के बीच क्या अंतर है? ऑप्शन दे रखा मेमोरी स्थायी है और स्टोरेज स्थायी है। ऑप्शन बी दे रखा मेमोरी स्थायी है वह स्टोरेज अस्थायी है। ऑप्शन सी दे रखा मेमोरी धीमी है वह स्टोरेज तेज है। यहाँ दे रखा मेमोरी अस्थायी है, मेमोरी अस्थायी है और स्टोरेज स्थायी है। तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेमोरी अस्थायी है और स्टोरेज स्थायी है। करेक्ट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कैश मेमोरी किसके मध्य कार्य करती है? सीपीयू और रैम के, रैम और रोम के, सीपीयू और हार्ड डिस्क के, या उपरोक्त सभी। तो कैश मेमोरी किसके मध्य कार्य करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कैश मेमोरी सीपीयू और रैम के बीच कार्य करती है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, इनमें से कौन एक विशेष कोड के प्रयोग से संदेश देता या पहुंचाता है? इनमें से कौन एक विशेष कोड के प्रयोग से संदेश देता या पहुंचाता है? ऑप्शन ए दे रखा है एनक्रिप्शन, ऑडिट, यूपीएस, फोर वाल्स। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? जल्दी बताना है क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनक्रिप्शन। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डेस्कटॉप पर डैश एक आइकन है जो यूजर को एक प्रोग्राम फाइल तक तुरंत पहुंचाता है। तो कौन सा आइकन है? कर्नेल, बफर, शॉर्टकट या स्पूलर। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, shortcut. Desktop पर शॉर्टकट एक आइकन है जो यूजर को एक प्रोग्राम फाइल तक तुरंत पहुंचाता है। क्या करता है? तुरंत पहुंचा देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से कौन सा शब्द इंटरनेट कनेक्टिविटी से संबंधित है? इनमें से कौन सा शब्द है जो इंटरनेट कनेक्टिविटी से संबंधित है? आईपी, टीसीपी, गोफर या उपरोक्त सभी। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर?
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कंप्यूटरों द्वारा डाटा को जानकारी में बदलने की प्रक्रिया का नाम बताइए। कंप्यूटरों द्वारा डाटा को जानकारी में बदलने की प्रक्रिया को नाम बताना है। ऑप्शन ये दे रखा है प्रोग्रामिंग, स्टोरिंग, ऑर्गेनाइजिंग या प्रोसेसिंग। तो क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या होगा? जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोसेसिंग। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. Next question दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सी एक कंप्यूटर में मॉडिफायर कीज है? इनमें से कौन सी एक मॉडिफायर कीज है? कंट्रोल, अल्ट, शिफ्ट या उपरोक्त सभी। तो कौन सी है इनमें से मॉडिफायर कीज? मॉडिफायर की कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। कंट्रोल, अल्ट व शिफ्ट ये सभी क्या है? एक मॉडिफायर कीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रेंड माइक्रो क्या है? ऑप्शन ये दे रखा है वायरस प्रोग्राम, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, एक प्रोग्राम या उपरोक्त सभी। तो ट्रेंड माइक्रो क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। ट्रेंड माइक्रो क्या है? Antivirus software. Correct answer होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक्सेल में किस विकल्प का प्रयोग करके चार्ट बनाए जाते हैं? चार्ट विजार्ड का, पिवोट टेबल का, पाई चार्ट का या बार चार्ट का। तो एक्सेल में किस विकल्प का प्रयोग करके चार्ट बनाए जाते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार्ट विजार्ड का। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है बी आई ओ एस का पूर्ण रूप क्या है? फुल फॉर्म बताना है बी आई ओ एस का। ऑप्शन ये दे रखा है basic in input output service, option B दे रखा है basic inner output system है, ऑप्शन सी दे रखा है better input output service, option D दे रखा है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? इन ऑप्शनों में से कौन सा करेक्ट आंसर होगा? बी आई ओ एस का फुल फॉर्म क्या होगा? चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए।
तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Basic input output system. Next question, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से कौन रैम का एक हिस्सा है? इनमें से रैम का कौन एक हिस्सा है? ऑप्शन ए दे रखा मैग्नेटिक कोर, ऑप्शन बी दे रखा माइक्रो प्रोसेसर, ऑप्शन सी दे रखा है फोटो इलेक्ट्रिक सेल, डी दे रखा है फ्लॉपी डिस्क। तो कौन सा करेक्ट आंसर है? रैम का एक हिस्सा कौन सा है? जल्दी बताना है सभी को, फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैग्नेटिक कोर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है अव्यस्त एक उदाहरण है, किसका उदाहरण है? वायरस का, एंटीवायरस का, वायरा वारम या मैसेजिंग ऐप। तो किसका एक उदाहरण है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एंटीवायरस प्रोग्राम का। किसका उदाहरण है? एंटीवायरस का। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जब दो या दो से अधिक कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़कर जानकारी साझा करते हैं तो एक डैश का निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं? सर्वर का, रूटर का, नेटवर्क का, टनल का। तो किसका निर्माण करते हैं जब दो या दो से अधिक कंप्यूटर एक दूसरे से जुड़कर जानकारी साझा करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नेटवर्क का। किसका निर्माण करते हैं? नेटवर्क का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है जब आप किसी जानकारी को कट या कॉपी करते हैं तो वह किसमें जाता है? Clip art, clipboard, motherboard, A व बी दोनों। तो जब आप किसी जानकारी को कट या कॉपी करते हैं तो वह कहाँ जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लिप बोर्ड में। कहाँ जाता है? क्लिप बोर्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा पावर पॉइंट में निम्नलिखित में से क्या एक स्लाइड शो व्यू में स्लाइड को आगे नहीं बढ़ाता है? इस इनमें से क्या है? एस्केप में, space bar, enter key, mouse button. तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? जल्दी जल्दी बताना है सभी को, फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एस्केप। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है डैश एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर के उपयोग को आसान बनाने के लिए है, कौन सा है? ऑपरेटिंग सिस्टम, एप्लीकेशन, यूटिलिटी या नेटवर्क। कौन सा करेक्ट आंसर होगा?
फटाफट से बताइए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम एक प्रोग्राम है जो कंप्यूटर के उपयोग को आसान बनाने के लिए होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कौन सी डिस्क पीसी को कोल्ड बूट करने में उपयोग होती है? इनमें से कौन सी डिस्क है जो पीसी को, पर्सनल कंप्यूटर को कोल्ड बूट करने में उपयोग होती है? Setup disk, system disk, diagnostic diagnostic disk या प्रोग्राम डिस्क। चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, system disk. Correct answer क्या होगा? Option B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एमएस वर्ड में आप फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में फॉन्ट साइज टूल तक कैसे पहुंच सकते हैं? फॉन्ट डायलॉग बॉक्स में फॉन्ट साइज टूल तक कैसे पहुंच सकते हैं एमएस वर्ड में? ऑप्शन ये दे रखा है control plus S, control plus shift plus S, control plus P या control plus shift plus P. तो आप किस कीज की मदद से पहुंच सकते हैं? चलो बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा control plus shift plus P के माध्यम से पहुंच सकते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक टेबल में कितने अधिक से अधिक कॉलम एक डॉक्यूमेंट्स में सम्मिलित किया जा सकता है? कितने अधिक से अधिक एक कॉलम में सम्मिलित किए जा सकते हैं? पचपन, बयालीस, बत्तीस या तिरसठ। कौन सा करेक्ट आंसर होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तिरसठ। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है कैप्स लॉक की को एक टॉगल की क्यों माना जाता है? ऑप्शन ये दे रखा है क्योंकि जितनी बार इसे दबाया जाता है यह बैक एंड फोर्थ कार्य करता है। ऑप्शन बी दे रखा है क्या डालने के लिए इसका उपयोग नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन सी दे रखा है क्योंकि कुछ डिलीट करने के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता। ऑप्शन डी दे रखा है क्योंकि कुछ इंसर्ट करने के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा इन ऑप्शनों में से? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि जितनी बार इसे दबाया जाता है यह बैक एंड फोर्थ कार्य करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.